Hello friends, please subscribe our channel, like this video and share with your friends. इस वीडियो में हमने standard score का सेकंड टाइप जो है हमारा t score उसको कवर किया है और इससे पहली वीडियो में हमने Z score को कवर किया था, जिसकी आप लिंक हमारे डिस्क्रिप्शन में से देख सकते हैं। देखिए, हमने बताया था जो standard scores हैं वो हमारे फोर टाइप्स के होते हैं, Z score, T score, stanine score and C scores. तो हम Z score के बारे में तो पहले पढ़ चुके हैं, बट अब हमें क्या देखना है, t score क्या होता है। तो देखिए, t score बेसिकली जो हमारे Z score की जो कमियां थी कि वहाँ पर हमें डेसिमल पॉइंट मिल रहे थे एंड जो डेटा था वो केवल minus three sigma to plus three sigma, मतलब बहुत ही छोटी जो डिस्क्रिम-, डिस्क्रिमिनेशन थे, डिफरेंसेस थे, उनमें डिवाइड हो रहा था और उसके अलावा प्लस और माइनस वैल्यूज़ मिल रही थी। तो उसकी जो कमियां थी उसको दूर करने के लिए जो स्केल बना या जो स्कोर्स आए वो हमारे थे t scores, जो टी स्केल पे मेज़र किए जाते हैं। It removes the problem of negative score. इसने जो नकारात्मक जो हमारे मार्क्स थे, स्कोर थे, उसकी प्रॉब्लम को दूर कर दिया और साथ में जो डेसिमल वैल्यूज़ वहाँ पर आ रही थी, क्योंकि केवल छः टाइप्स में हमें डिवाइड करना कि minus three to minus two sigma, minus two to minus one sigma, ऐसे करके हम डिवाइड करते थे। उसके बजाय हमें पॉइंट में भी वैल्यूज़ लेनी पड़ती थी कभी कभी कि टू पॉइंट फाइव सिग्मा पर क्या वैल्यू है, raw score आ रहा है, तो उन डेसिमल वैल्यूज़ को यहाँ पर इसमें हटा दिया गया है। यहाँ पर हमारे पास टेन स्कोर्स होते हैं। प्रेजेंट गुड डिस्क्रिमिनेटिंग रेंज, और इसकी जो रेंज है वो हमारी कहाँ से है, ज़ीरो टू टेन तक, ज़ीरो टू हंड्रेड तक की रेंज है, जो कि एक बहुत ही अंतर वाली रेंज हमें मिल रही है, जिसमें हम काफ़ी सारे डिफरेंसेस बता सकते हैं, zero to ten, zero to one, zero to one, zero to five, ऐसे करके अलग अलग लेवल अपने बना सकते हैं, जो कि हमारे को raw score से जब भी कन्वर्जन करना हो raw score का टी में या टी का रॉ में, तो हम इजीली उसको कर सकते हैं विदाउट डेसिमल वैल्यू को यूज़ किए। जैसे हमारा t score, जो Z score था वहाँ पर mean हमेशा ज़ीरो रहता था, यहाँ हमारा mean वैल्यू रहती है फिफ्टी। जो एस डी हमारा Z score में एस डी हमेशा वन रहता था, यहाँ एस डी की वैल्यू रहती है टेन एंड रेंज इसकी जैसा कि अभी हमने बताया ज़ीरो टू हंड्रेड रहती है, पर फिर भी कुछ राइटर्स ने ट्वेंटी टू एट्टी इसकी रेंज बताई है, जो कि जो Z score में minus three sigma to plus three sigma के इक्विवेलेंट होती है। अगर हम ट्वेंटी टू एट्टी लेते हैं और Z score से इसको कंपेयर करेंगे तो ट्वेंटी हमारा माइनस थ्री सिग्मा पर आएगा एंड एट्टी हमारा प्लस थ्री सिग्मा पर आएगा। पर अगर उसकी रेंज को बढ़ा दें, माइनस फाइव सिग्मा से प्लस फाइव देखें तो ज़ीरो टू हंड्रेड इसकी रेंज रहेगी। अब देखिए Z और t score में क्या कंपैरिजन है। जैसे कि हम वहाँ पर mean हमारा सेंटर पे रहता था, यहाँ पर भी जो mean है वो हमारा सेंटर भी पर ही रहेगा, बस Z score में ज़ीरो होता था या फिफ्टी हो जाएगा। और वहाँ बेसिकली जो हम लेते हैं नॉर्मली वो minus three sigma to plus three sigma लेते थे, इसको हम ज़ीरो टू हंड्रेड लेंगे, जो कि Z score के कंपैरिजन में minus five to plus five sigma होगा। तो मतलब रेंज हमारी इसकी हो गई ज़ीरो टू हंड्रेड।
और जो इसका फॉर्मूला है, अगर हमें जेड वैल्यू given है, जो क्वेश्चंस आते हैं एग्जाम्स में वो ऐसे आते हैं कि अगर आपको जेड वैल्यू दे रखा है तो आपको टी में कन्वर्ट करना होता है, या टी वैल्यू दे रखी है तो जेड में कन्वर्ट करना होता है। तो इसके लिए जो मेन फॉर्मूला है हम वो यही यूज़ करेंगे, T equals to ten into Z plus fifty, जहाँ जो टेन है हमारा एस डी है और जेड है और, और साथ में फिफ्टी जो है वो इसका mean है। यहाँ पर हमें अलग से mean और एस डी नहीं दे रखा होता, जैसे जेड में हमें given रहते हैं। यहाँ पर हमें अब जो फिक्स है एस डी वो टेन रहेगा और जो mean है वो हमारा फिफ्टी ही रहेगा। तो उसके बेसिस पे हम कोई भी वैल्यू निकाल सकते हैं। और अगर हमारे को क्वेश्चन आता है कि कोई raw score दे रखा है, वहाँ से आपको टी वैल्यू पता करनी है कि इस raw score के लिए टी वैल्यू क्या होगी, तो आप पहले तो उसे जेड में कन्वर्ट करेंगे इस फॉर्मूले से जो हमने आपको पिछली वीडियो में समझाया था, और उसके बाद में हम सीधे सीधे टी वाला फॉर्मूला अप्लाई करके और अपना जो टी की वैल्यू है वो पता कर लेंगे उस, उस स्पेसिफिक raw score के लिए। और अगर आपको कहीं कहीं Z score दे रखा है तो आप डायरेक्ट हमारा ये टी वाला फॉर्मूला यूज़ कर सकते हैं, और अगर उसमें आपका raw score भी पता करना है तो raw score को आप इस तरीके से इस फॉर्मूले से पता कर सकते हैं। अब देखिए जो ग्राफ है वो हमारा एनपीसी का ग्राफ है, जो कि जिसकी रेंज हमने minus three to plus three sigma यहाँ पर पूरी बनाई हुई है। और इसमें जो अलग अलग लेवल हैं, जैसे येलो वाला जो रीजन है, ये पूरा रीजन हमारा होगा two times of point three four one four, मतलब इतना इतना रीजन हमारा point three four one four है, या इसको हम thirty four point one four percent भी कह सकते हैं टोटल पॉपुलेशन का, और ये वाला रीजन भी हमारा thirty four point one four percent है। सिमिलरली जो ग्रीन वाला राइट साइड पे रीजन है ये हमारा thirteen point six zero percent है, और लेफ्ट साइड का भी रीजन हमारा thirteen point six zero percent है। और minus three to two sigma के बीच का जो रीजन है वो है हमारा पॉइंट वो है हमारा two point one four percent. Similarly इधर का भी ब्लू ब्लू रीजन हमारा होगा two point one four percent. और माइनस थ्री से बिलो जितने भी परसेंटेज लाई करेंगे वो होंगे हमारे पॉइंट वन थ्री परसेंट, और प्लस थ्री से जो अबव परसेंटेज लाई करेंगे वो होंगे हमारे point three percent of whole population. इसलिए देखो देखिए जो यहाँ पर हम इसके जो परसेंटेज हैं कि कितना परसेंटेज कहाँ से कहाँ पर लाई कर रहा है, तो उसको हम सिग्मा के वैल्यू या जेड के वैल्यू के बेसिस पे अगर देखें तो ऐसे पता चलेगा कि जो माइनस थ्री है वो हमारे point three percent population lie कर रही है माइनस थ्री से बिलो केबल, मतलब माइनस थ्री से नीचे की जो पॉपुलेशन है वो हमारी पॉइंट थ्री परसेंट है, और माइनस टू से नीचे की जो पॉपुलेशन है वो है हमारी two point two seven percent. Similarly minus one से पहले जितने पॉपुलेशन लाई कर रही है वो है fifteen point eight seven percent.
और बीच में जो हमारा फिफ्टी है, फिफ्ट मतलब ज़ीरो है तो ज़ीरो तक आधी जो पॉपुलेशन है, क्योंकि ये जो कर्व है एनपीसी वो सिमेट्रिक होता है, दोनों तरफ आधी आधी पॉपुलेशन लाया करती है, तो ज़ीरो से नीचे या फिफ जो हमारा ज़ीरो जेड वैल्यू है उससे नीचे हमारी कितनी परसेंट पॉपुलेशन लाया करेगी, हाफ, यानी कि फिफ्टी परसेंट। और ऐसे ही करके हमें आगे की वैल्यूज़ मिलती जाती हैं। ये जो वैल्यूज़ हैं ये हमें इनको ऐड करके मिली हैं, जो नीचे वाले जितने भी पॉपुलेशन थे, जैसे अपने इस परसेंट को और इस परसेंट को ऐड किया तो हमें मिल गया two point two seven percent. और ऐसे ही थर्टीन पॉइंट सिक्स ज़ीरो को फिर से टू पॉइंट टू सेवन में ऐड किया तो हमें मिलेगा फिफ्टीन पॉइंट एट सेवन और ऐसे ही आगे की परसेंटेज मिलती जाएंगी। और जो ये वैल्यूज़ आई हैं, स्टूडेंट के काफ़ी क्वेश्चंस रहते हैं कि ये वैल्यू कहाँ से आई हैं, तो ये वैल्यू हमारी टेबल वैल्यूज़ होती हैं। आपको हम अपनी आने वाली वीडियोज़ में टेबल को देखना बताएंगे कि z के लिए हम टेबल वैल्यू कैसे फाइंड आउट करें और कैसे पता करेंगे कि कहाँ पर कौन सी वैल्यू रखी जाएगी। तो देखिए ये हमारा जो अभी z है, हमने अब ऐसे करके हम कह सकते हैं जो अभी हमने डिस्ट्रीब्यूशन देखा उसके बेसिस पे अगर t के स्कोर से उसका कंपेयर करें तो, तो हमारा जो 50 है, 50 पर जहाँ 50 हमारा आता है t score, वहाँ हम कहेंगे कि 50 t score से नीचे हमारी 50% पॉपुलेशन लाए कर रही है। पर जहाँ पर हमारा 40 t score आ रहा है तो उससे नीचे हम कहेंगे कि 40 t score से नीचे की जो पॉपुलेशन है वो है हमारी 15.87%। और ऐसे ही अगर t score हमारा 30 है जो कि पॉइंट माइनस टू सिग्मा पर लाई कर रहा है, तो उससे नीचे की पॉपुलेशन के लिए कहेंगे कि 30 t score से नीचे की जो पॉपुलेशन है वो होगी हमारी 2.27%। सिमिलरली 20 t score से नीचे की जो पॉपुलेशन होगी वो हमारी होगी केवल 0.13%। और इसी तरीके से हम इन परसेंट में से अगर माइनस कर दें तो हम इसके अबव वाली परसेंट भी फाइंड आउट कर सकते हैं। जैसे कि अगर हमें पता करना है 40 जो t score है उससे अबव कितनी परसेंटेज स्टूडेंट लाए कर रहे हैं, तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, 40 के जो परसेंटेज है वो है 15.87, कि 40 से नीचे हमारी कितनी परसेंट पॉपुलेशन लाई कर रही है वो है 15.87। तो हम क्या करेंगे, हमारा जो 100% होता है उसमें से माइनस कर देंगे 15.87 को, तो हम उसके बेसिस पे कह सकते हैं 100 में से माइनस करके 15.87 को कि जो पॉपुलेशन है 40 से अबव जो लाई कर रही है वो होगी हमारी यहाँ से लेके आगे तक की, और उसका जो परसेंटेज होगा वो होगा हमारा 84.13% जो कि बेसिकली 100 में से 15.87 को माइनस करने पर आया है। ऐसे ही हम आगे की और पॉपुलेशंस का पता कर सकते हैं। अब देखिए क्वेश्चन जो अभी हमने बताया कि इसमें क्वेश्चन किस प्रकार से आते हैं कि कितना जो परसेंटेज केसेस हैं वो या कितने परसेंट पॉपुलेशन है वो किसी भी फिक्स स्कोर से ऊपर या नीचे कितने परसेंट केसेस लाए कर रहे हैं, इस टाइप के क्वेश्चन हमारे पास आते हैं।
तो एग्जाम्पल के लिए देखते हैं, हमें क्वेश्चन दे रखा है कि टी सिक्सटी एट, ये जो वैल्यू है, हमने ये जो लाइन यहाँ ड्रॉ किया है ब्लैक से, वो हमारा है सिक्सटी एट टी की वैल्यू। तो टी सिक्सटी एट, ये देखिए यहाँ पे सिक्सटी आ रहा है टी की वैल्यू और यहाँ हमारे को टी की वैल्यू सेवेंटी दे रखी है, तो इन दोनों के बीच में सिक्सटी एट आ रहा है हमारा। अब हमें ये बताना है कि सिक्सटी एट से नीचे और सिक्सटी एट से ऊपर कितने कितने परसेंट केसेस हैं जो लाए कर रहे हैं सिक्सटी एट से नीचे एंड सिक्सटी एट से ऊपर। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, अपना फॉर्मूला जो है वही अप्लाई करेंगे। पहले तो हमें यहाँ से z की वैल्यू इसमें फाइंड आउट करनी पड़ेगी क्योंकि हमें t given है, तो z हमें ज़रूरी फाइंड आउट करना है। तो इस क्वेश्चन में हम t की वैल्यू तो रखेंगे और z को फाइंड करेंगे। तो देखिए टेन जेड हमारा यहाँ पर था जो कि अब यहाँ आ गया, और सिक्सटी एट में से फिफ्टी माइनस किया तो हमारे पास एटीन बचा। तो जब इसके साथ में टेन था तो वो एटीन के नीचे आया, डिवाइड किया तो हमारा z का जो आंसर था वो आ गया वन पॉइंट एट। तो z की वैल्यू हो गई वन पॉइंट एट। देखिए यहाँ पर z की वैल्यू वन थी और यहाँ z की वैल्यू टू है, तो यानी कि जो हमारा सिक्सटी एट पर वैल्यू है वन पॉइंट एट वो सही वैल्यू आ रही है। अब हमें ये वन पॉइंट एट को टेबल में देखना पड़ेगा। इसको टेबल में देखना हम आपको बताएंगे अपनी नेक्स्ट वीडियो में कि कैसे टेबल को पढ़ा जाता है। अभी हम आपको डायरेक्ट वैल्यू बताते हैं कि जो एरिया वाला टेबल था जेड डिस्ट्रीब् एन पी सी के लिए, उसके लिए जो टेबल वैल्यू है वन पॉइंट एट के लिए वो हमारे पास आई forty six point one four. Table value basically क्या होती है, जो इसका हाफ है उससे आगे या उससे पीछे की वैल्यूज़ बताती हैं। ये forty six point one four हमें यही बता रहा है कि mean से आगे या mean से वन पॉइंट एट तक का पीछे तक के कितने परसेंट केसेस लाई कर रहे हैं। पर हमें अब ये बता रहा है कि सिक्सटी एट से नीचे नीचे कितने परसेंट केसेस लाई कर रहे हैं, तो उसके लिए हमें ये वाला एरिया सारा पता होना चाहिए और साथ में इसके नीचे का भी एरिया पता होना चाहिए। मतलब हमें ये सारा एरिया पता होना चाहिए। इस एरिया को पता करने के लिए जो ब्लू से हमने दिखाया है उस एरिया को पता करने के लिए हमें जो फिफ्टी परसेंट केसेस हैं जो इस मिड लाइन से नीचे को लाई कर रहे थे उनको भी ऐड करना है, और इस मिड लाइन से या फिफ्टी से जो अबव थे इस सिक्सटी सेवन तक, सिक्सटी एट तक, उनको भी ऐड करना है। तो यहाँ तक फिफ्टी से लेके सिक्सटी एट तक हमारे forty six point one four cases लाई कर रहे थे और नीचे के केसेस थे हमारे फिफ्टी। तो जब हमने इसको ऐड किया तो हमारा आंसर आ गया ninety six point one four cases या ninety six point one four percentage जो है, इतने परसेंट केसेस हमारे पॉपुलेशन के इस लाइन से या सिक्सटी एट पर सिक्सटी एट जो हमारी टी वैल्यू है उससे नीचे नीचे लाए करेंगे। तो देखिए अभी हमारा आंसर आ गया कि इससे नीचे कितने परसेंटेज केसेस लाए करेंगे। अब अगर हमें इससे ऊपर के केसेस बताने जो कि इस समय वाइट से ड्रॉ वाइट कलर्स में यहाँ पर दिख रहे हैं, ये वाले केसेस हमें बताने, तो हमें क्या करना पड़ेगा, केवल हंड्रेड में से ninety six point one four को माइनस करना है और हमारा आंसर आ जाएगा और हम बता देंगे कि इतने परसेंट केसेस हमारे सिक्सटी एट t score से अबव लाए करेंगे।
आई होप फ्रेंड्स आपको ये समझ में आया होगा। अगर जो भी डाउट है आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं, हम आपके डाउट को दूर करने का पूरा कोशिश करेंगे। अगर आपको ये पसंद आया है देन प्लीज़ लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड्स को भी शेयर कीजिए जिनसे कि उनका भी प्रॉफिट हो थोड़ा सा। और अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है देन प्लीज़ अभी सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.